नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रिया स्वागत करती हूँ आपका Decode Exam के Daily Current Affairs की क्लास में। दोस्तों मुझे माफ़ करिएगा, आपकी क्लास दो दिनों से ऑफ थी, इसके लिए मुझे प्लीज़ माफ़ करिएगा, लेकिन आज से आपकी क्लास कंटिन्यू रहेगी। और आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों सेवन और एट अगस्त से रिलेटेड करंट अफेयर को। तो चलिए दोस्तों जल्दी से आप सभी लोग सेशन से जुड़ जाइए, सेशन को आप सभी लोग शेयर कर दें। और जैसा कि मैं उम्मीद कर रही हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। और इन दो दिनों के जो करंट अफेयर की क्लास नहीं चली, इस दौरान आपने जो अभी तक का जो करंट अफेयर पढ़ाया गया उसका आप लोगों ने रिवीजन किया होगा और साथ ही साथ अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग अदर सब्जेक्ट का भी रिवीजन किया होगा। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को और सबसे पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। और आज की क्लास में हमारा सबसे पहला प्रश्न है दोस्तों की निम्न में से कहाँ स्टडी इन इंडिया पोर्टल का शुभारंभ किया गया है। तो देखिए अभी हाल ही में स्टडी इन इंडिया पोर्टल का शुभारंभ किया गया है। क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कहाँ किया गया है, ऑप्शंस आप देख रहे हैं। देखिए जब भी मैं क्वेश्चंस को रीड करूं तो साथ ही आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर भी साथ में करते हुए चलिए, जिन्हें आंसर आता है मैं रोज कहती हूँ आंसर क्या करें आप सभी लोग। और इसका करेक्ट आंसर सी है, ठीक है। नई दिल्ली में जो है स्टडी इन इंडिया पोर्टल का शुभारंभ किया गया है। आइए इसके बारे में पढ़ते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और साथ ही साथ जो विदेश मंत्री दोस्तों डॉक्टर एस जयशंकर, इन दोनों लोगों ने संयुक्त रूप से दोस्तों नई दिल्ली में, ध्यान रखिएगा नई दिल्ली में स्टडी इन इंडिया पोर्टल की शुरुआत की है। तो स्टडी इन इंडिया नाम से ही समझ में आ रहा है कि मतलब भारत में आकर के पढ़ाई, तो जो विदेशी छात्र हैं उनको आकर्षित करने के लिए या फिर उनको एक ही पोर्टल पे सारी जो है स्टडी से संबंधित सारी जानकारी उपलब्ध कराने के लिए इस पोर्टल की जो है शुरुआत की गई है। किसके किसके द्वारा, एक तो शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और साथ ही साथ विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर, इन्होंने संयुक्त रूप से नई दिल्ली में इस शिक्षा पोर्टल का, स्टडी इन इंडिया पोर्टल का शुभारंभ किया है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं यह पोर्टल देखिए वन स्टॉप प्लेटफॉर्म है, जैसा कि मैंने अभी बताया कि एक ही प्लेटफॉर्म पे, एक ही पोर्टल पे आपको विदेश में पढ़ने से यानी कि भारत में आकर के पढ़ने से संबंधित सारी चीज़ें जो है उपलब्ध कराई जाएंगी, जो भारत में विदेशी छात्रों को शिक्षा आसान बनाएगा। ठीक है, पोर्टल पर देखा जाए तो भारत के उच्च शिक्षा संस्थानों के बारे में सारी जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी। वहीं पे अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे, तो इसके बारे में अन्यथा और चीज़ें देखा जाए तो यहाँ पे तो यह पोर्टल जो है छात्र पंजीकरण यानी कि अगर जिसको रजिस्ट्रेशन कराना है और साथ ही साथ ना सिर्फ रजिस्ट्रेशन बल्कि इन्हें जिन्हें जो है वीज़ा के लिए आवेदन करना, अप्लाई करना है, वो सारी प्रक्रिया जो है इसी पोर्टल पर उपलब्ध होगी। सारे समाधान इसी वन स्टॉप पोर्टल पर उपलब्ध कराए जाएंगे। तो दोस्तों हमने क्या देखा दोस्तों कि यहाँ पे स्टडी इन इंडिया पोर्टल की जो शुरुआत की गई है वो किसके किसके द्वारा किया गया है, तो शिक्षा मंत्री और साथ ही साथ विदेश मंत्री, इन्होंने संयुक्त रूप से इसकी शुरुआत की है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा कि आईएनएस सह्याद्री और आईएनएस कोलकाता किस देश के पोर्ट मोरेस्बी, ठीक है, ध्यान रखिएगा पोर्ट मोरेस्बी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, मोरेस्बी जो कि अभी हाल फिलहाल में चर्चा में है क्योंकि इस पोर्ट पर जो है दोस्तों आईएनएस सह्याद्री और आईएनएस कोलकाता ने दौरा किया है। और आपसे पूछा जा रहा है ये जो पोर्ट मोरेस्बी है ये किस देश में स्थित है या किस देश से संबंधित है। ऑप्शंस आप देख रहे हैं और इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों पापुआ न्यू गिनी। ठीक है, आइए इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करें इस पोर्टल के बारे में तो माफ करिएगा, तो यह जो पोर्टल है यहाँ पे माफ करिएगा, ये जो पोर्ट है दोस्तों जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, कौन सा पोर्ट, पोर्ट मोरेस्बी। तो अभी हाल ही में जो पापुआ न्यू गिनी के साथ देखा जाए एक तरीके से समुद्री साझेदारी बढ़ाने के लिए और जो भारत और पापुआ न्यू गिनी के बीच में जो रिश्ता है उस और एक दूसरे के जो सहयोग है उस सहयोग को प्रगाढ़ करने के उद्देश्य से जो पूर्वी, ठीक है, आईओआर में तैनात जो है भारतीय नौसेना के जहाज आईएनएस सह्याद्री और आईएनएस कोलकाता, इन्होंने 2 अगस्त को पोर्ट मोरेस्बी पहुंचे। पोर्ट मोरेस्बी का इन्होंने ठीक है, मोरेस्बी का दौरा इन्होंने किया है। इस दौरे के दौरान देखा जाए तो दोनों जहाज़ों के जो चालक दल हैं, ठीक है, और पीएनजी रक्षा बलों के कर्मियों के साथ पेशेवर बातचीत किया। उन्होंने अपने सांस्कृतिक आदान प्रदान किए, योग सत्र और जहाज़ों के दौर सहित व्यापक गतिविधियों में भी शामिल होंगे। ये सारी चीज़ें वहाँ पे किया गया। ठीक है, इसके बारे में हम अन्य चीज़ देखें तो इस पोर्ट जो है यह पोर्ट कॉल का जो मुख्य उद्देश्य देखा जाए, यानी कि ये जो दोनों जो नौसेना की जहाज़ें हैं जो इस पोर्ट मोरेस्बी का दौरा किए हैं, उसका उद्देश्य क्या है, समुद्री क्षेत्र में भारत और पापुआ गिनी के संबंधों को प्रगाढ़ करना। ठीक है, ये हम लोगों ने पहले देखा। आइए हम बात कर लेते हैं इन दोनों नौसेना जहाज़ों के बारे में कि इनका ये किस प्रोजेक्ट के तहत इनका निर्माण किया गया, कहाँ किया गया। तो अगर हम बात करते हैं, ठीक है, आईएनएस सह्याद्री की, तो दोस्तों ये स्वदेशी रूप से डिज़ाइन किया गया है, इसको निर्मित किया गया इंडिजिनियसली ये डिज़ाइन और इसका प्रोडक्शन किया गया है। किस प्रोजेक्ट के तहत, तो प्रोजेक्ट 17 के तहत class multi role stealth frigate का ये तीसरा जहाज है। कौन सा दोस्तों, आईएनएस सह्याद्री। और इसकी कमान कौन संभाल रहा है, तो कैप्टन राजन कुमार जो है इसकी कमान संभाल रहे हैं। वही बात किया जाए आईएनएस कोलकाता की, तो ये भी दोस्तों ध्यान रखिएगा इंडिजिनियसली इसको डिजाइन किया गया है, इसको निर्मित किया गया, लेकिन इसको देखा जाए प्रो, प्रोजेक्ट 15A के तहत डिजाइन किया गया। ठीक है, ध्यान रखिएगा आईएनएस सह्याद्री को प्रोजेक्ट 17 के तहत और आईएनएस कोलकाता को प्रोजेक्ट 15A के तहत जो कि डिजाइन किया गया, निर्मित किया गया है। और ये ध्यान रखिएगा क्लास डिस्ट्रॉयर का यह पहला जहाज है और इसकी कमान कौन संभाल रहा है, कैप्टन शरद शिंशुवाल संभाल रहे हैं। ठीक है, तो ये दोस्तों हमने बात किया किसके बारे में, हाल ही में देखा जाए तो यहाँ पे इस चिप्स के बारे में बात किया कि पोर्ट मोरेस्बी के बारे में बात किया। और यहीं पे देखा जाए दोस्तों इन जहाज़ों के बारे में कि इन जहाज़ों का निर्माण कहाँ हुआ था, तो इन दोनों ही जहाज़ों का निर्माण जो है ये मुंबई का जो मझगांव डॉक लिमिटेड है वहाँ पे किया गया था। और ये त्रिआयामी खतरों का सामना करने में सक्षम आधुनिक हथियारों और सेंसरों से लैस हैं ये जहाज जिनके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमने क्या देखा दोस्तों, इस आईएनएस कोलकाता के बारे में समझा, आईएनएस सह्याद्री के बारे में समझा। ध्यान रखिएगा आपके लिए वो प्रोजेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं अगले प्रश्न। तो अगला प्रश्न है दोस्तों कि फॉक्सकॉन ने किस राज्य में प्लांट स्थापित करने के लिए 1600 करोड़ रुपए के सौदे पर हस्ताक्षर किए हैं। तो देखिए फॉक्सकॉन जो है अपना एक प्लांट स्थापित कर रहा है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। फॉक्सकॉन जो कि कंपनी है और ये कंपनी जो है अपना एक प्लांट स्थापित कर रही है जिसके लिए उसने तमिलनाडु से जो है 1600 करोड़ रुपए के सौदे पर हस्ताक्षर किया है, ठीक है। ये कंपनी दोस्तों कहाँ की, अगर ध्यान रखा जाए इस कंपनी के बारे में दोस्तों, तो ये जो कंपनी है, माफ करिएगा दोस्तों, तो ये कंपनी देखा जाए तो ये ये एक ताइवानी कंपनी, ठीक है। और ये एप्पल इंक के प्रमुख जो आपूर्तिकर्ता फॉक्सकॉन टेक्नोलॉजी ग्रुप ने तालिबान, माफ करिएगा यहाँ पे, तो तमिलनाडु के कांचीपुरम जिले के एक विनिर्माण सुविधा स्थापित करने के लिए 1600 करोड़ रुपए का क्या किया है दोस्तों, निवेश करने का वादा किया है। तो ये ताइवानी कंपनी है कौन सी दोस्तों, अगर हम बात करते हैं जो है फॉक्सकॉन, तो ये एक तरीके से अपना प्लांट स्थापित करने जा रहा है कहाँ पे दोस्तों, तो तमिलनाडु के कांचीपुरम जिले में। और इस प्लांट को स्थापित करने के लिए दोनों यानी कि तमिलनाडु के बीच में और इस कंपनी के बीच में सोलह सौ रुपये का क्या हुआ, सोलह सौ करोड़ रुपए का निवेश पर हस्ताक्षर करने, निवेश के लिए एक समझौता हुआ है। निवेश से क्या होगा दोस्तों, एक तरीके से रोजगार के महत्वपूर्ण अवसर पैदा होंगे और तमिलनाडु में इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ावा मिलने का भी पूरी उम्मीद है इस जो है समझौते से, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे जो है निवेश प्रतिबद्धता के अलावा देखा जाए तो जो फॉक्सकॉन के अध्यक्ष हैं जिनका नाम है श्री यंग लियू, इन्होंने राज्य में निवेश आकर्षित करने में सहायक नोडल एजेंसी जिसका नाम है, ठीक है, आईआईटी मद्रास है और गाइडेंस, ठीक है, गाइडेंस के साथ एक त्रिपक्षीय समझौता ज्ञापन पे भी हस्ताक्षर किया है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण समझौते थे दोस्तों जिनके बारे में हम लोगों ने चर्चा किया। अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों कि कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप लॉन्च किया है? तो एक तरीके से वृक्ष लगाने का ये आंदोलन है जिसका नाम है अमृत वृक्ष आंदोलन, जो कि किया गया है ये असम के मुख्यमंत्री के द्वारा, ठीक है। करेक्ट आंसर इज डी है। आइए इसके बारे में चर्चा करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे अगर हम बात करें असम के मुख्यमंत्री, देखिए वर्तमान में कौन है, हेमंत बिस्व शर्मा जो है वो असम के मुख्यमंत्री हैं और इन्होंने अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप और वेब पोर्टल लॉन्च किया है, ठीक है। कौन सा? अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप और वेब पोर्टल। अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप की बात किया जाए और वेब पोर्टल का लक्ष्य देखिए क्या है यहाँ पे, तो 17 सितंबर 2023 तक एक ही दिन में एक करोड़ पौधे लगाना, ध्यान रखिएगा 17 सितंबर 2023 में एक ही दिन में एक करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया है। किस योजना के तहत? अमृत वृक्ष योजना, जिसकी शुरुआत की गई है किसके द्वारा दोस्तों? असम सरकार के द्वारा। तो ये राज्य में क्या करेगा? हरित अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देगा। इतना ही नहीं दोस्तों, जो ग्लोबल वार्मिंग है, देखिए ग्लोबल वार्मिंग से लड़ने के लिए वृक्ष बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो एक तरीके से ग्लोबल वार्मिंग के खिलाफ लड़ाई में भी योगदान देने का ये महत्वपूर्ण प्रयास करेगा। एक तरीके से ये एक करोड़ वृक्ष लगाना एक तरीके से अपने आप में मील का पत्थर साबित होगा, ठीक है। अगर हम आगे चर्चा करें इसके बारे में तो परियोजना का बेसिकली दोस्तों उद्देश्य क्या है? प्राथमिक उद्देश्य है असम का जो वन क्षेत्र है दोस्तों उसमें वृद्धि करना है और जलवायु परिवर्तन की स्थिति में सामूहिक कार्रवाई को क्या करना है, प्रोत्साहित करना है। यहाँ पे 17 सितंबर को देखिए जो स्वयं सहायता समूह की जो महिलाएं हैं, लगभग 40 लाख सदस्य, जो सम, ना सिर्फ महिलाएं बल्कि पुरुष, मतलब 40 लाख जो सदस्य होंगे वो प्रत्येक में व्यावसायिक रूप से व्यवहार्य दो दो पौधे लगा करके लगभग 80 लाख पौधे लगाकर वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि ये वृक्ष आंदोलन जो चलाया गया है, अमृत वृक्ष आंदोलन, ये असम सरकार के द्वारा चलाया गया। उद्देश्य क्या है? एक ही दिन में यानी कि 17 सितंबर को एक करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं दोस्तों असम के बारे में। देखिए असम का जो गठन हुआ था वो 26 जनवरी 1950 को हुआ था और इसकी जो राजधानी है वो है दिसपुर। मुख्यमंत्री देखिए कौन है यहाँ पे अभी हम लोगों ने चर्चा किया हिमंत बिस्व शर्मा, और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो गुलाब चंद कटारिया जो है वो यहाँ के राज्यपाल हैं। अगर हम संसदीय क्षेत्र की बात करें तो राज्यसभा में इसकी सात सीटें हैं और लोकसभा में इसकी चौदह सीटें हैं। आधिकारिक नृत्य दोस्तों ये बिहू जो है इसका आधिकारिक नृत्य है और यहाँ की जो आधिकारिक नदी है वो है ब्रह्मपुत्र, ठीक है। चलिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करिए कि ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है और असम यहाँ पे ब्रह्म जो कि अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है, और साथ ही साथ जब ब्रह्मपुत्र का जो कि यहाँ पे बांग्लादेश में जब प्रवेश करती है तो किस नाम से जानी जाती है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करिए, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है कि, लेकिन अगले प्रश्न से पहले भी आपको कुछ महत्वपूर्ण न्यूज़ यहाँ पे भी दी गई है, उनको भी चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पे जो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण है यानी कि National Highway Authority of India है दोस्तों, उसने राजमार्ग उपयोगकर्ता अनुभव को बढ़ाने के लिए राजमार्ग यात्रा नामक एक नागरिक केंद्रित एकीकृत मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। तो देखा जाए जो National Highway Authority of India है इसने एक एप्लीकेशन यानी कि ऐप लॉन्च किया है, मोबाइल ऐप, जिसका नाम है राजमार्ग यात्रा। ऐप क्या करेगा दोस्तों, ये ऐप जो है ये आपके एंड्रॉयड पे भी उपलब्ध होगा और आईओएस, ठीक है, आईओएस पे भी उपलब्ध होगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और वर्तमान में देखें तो ये दो भाषाओं में उपलब्ध है, दो भाषाओं को ये सपोर्ट करता है ये ऐप, एक हिंदी दूसरा अंग्रेजी, ठीक है।
अगर हम इस ऐप के बारे में बात करें, ठीक है, तो ये राजमार्ग भारतीय राजमार्ग यात्रा जो है ये भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग पर व्यापक जानकारी प्रदान करती है, जिसमें वास्तविक समय की मौसम की स्थिति हमें पता चलेगा, प्रसार सूचनाएं मिलेंगी, नज़दीक के जो टोल प्लाजा है वो भी जानकारी देगा, पेट्रोल पंप के बारे में और अस्पताल, होटल हो गए, सुरक्षित और निर्बाध यात्रा के लिए अन्य आवश्यक जो सेवाएं होती हैं, जो सूचनाएं होती हैं, वो सब कुछ इस ऐप पे उपलब्ध कराई जाएंगी। तो दोस्तों हमने क्या देखा कि राजमार्ग यात्रा ऐप जो है वो लॉन्च किया गया है भारतीय राष्ट्रीय प्राधिकरण, राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के द्वारा, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। तो अगला प्रश्न है हमारा कि निम्न में से किस राज्य के चिड़ियाघर में हिमालयी गिद्ध के बंदी प्रजनन का पहला मामला दर्ज हुआ है? तो हिमालयी गिद्ध के बंदी प्रजनन का पहला मामला जो दर्ज हुआ है ये असम के चिड़ियाघर में, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं जो एक शोधकर्ताओं ने, जो शोधकर्ताओं की, शोधकर्ताओं ने भारत में जो हिमालयी गिद्ध के कैप्टिव प्रजनन का पहला मामला दर्ज किया है, कहाँ पे दर्ज किया है? तो ये पहली बार जो हिमालयी गिद्ध, जिसे हम जिप्स हिमालयंसिस कहते हैं, उसका कैप्टिव प्रजनन यानी कि बंद प्रजनन जो हुआ है वो असम राज्य चिड़ियाघर, ठीक है, गुवाहाटी में हुआ है, ठीक। हिमालयी गिद्ध उच्च हिमालय में रहते हैं। अगर हम इनके बारे में बात करें, एक तो ये उच्च हिमालय में रहते हैं और सर्दियों में जो है ये मैदानी इलाकों में प्रवेश करते हैं, ठीक है। इनके बारे में देखा जाए तो ये हिमालय गिद्ध आमतौर पे जो बर्फ से ढके हुए जो पहाड़ होते हैं दोस्तों, वहाँ पे ये प्रजनन करते हैं। और सफल प्रजनन का विचरण यहाँ पे विवरण जो हाल ही में दिया गया है वो जर्नल ऑफ थ्रेड्स टेक्सा में breeding of Himalayan vulture Gyps himalayensis Humes eighteen nine eighteen sixty nine in the Assam state zoo Guwahati Assam India नामक पेपर में प्रकाशित किया गया था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, हम लोगों ने यहाँ पे क्या देखा कि जो भारतीय हिमालय गिद्ध के कैप्टिव प्रजनन का पहला मामला दर्ज हुआ है वो असम राज्य चिड़ियाघर में, ठीक है, गुवाहाटी में दर्ज हुआ है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस देश के तट पर भारतीय रॉकेट का मलबा मिला है? तो किस देश के काफ़ी चर्चा में था ये दोस्तों, तो अगर हम इसके बारे में बात करें तो करेक्ट आंसर सी है, ठीक है। तो यहाँ पे जो बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया का जो समुद्र तट है वहाँ पे जो है उसके समुद्र तट के किनारे भारतीय रॉकेट का मलबा मिला है, जिसकी तस्वीर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। और यहाँ पे जो पश्चिम ऑस्ट्रेलिया के जो है समुद्र तट था वहाँ पे ही एक बहुत बड़ी वस्तु मिली थी, जिसका यहाँ पे बताया जा रहा था कि इसरो का ये रॉकेट का मलबा है। और इस मलबे की ऊंचाई देखा जाए लगभग छः फीट थी, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। और इसके ऊपर जो है केबल लटके हुए थे। इसरो ने इसरो ने इस बात की सहमति जताई कि उसके ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान पीएसएलवी रॉकेट में से एक का ही ये मलबा हो सकता है।
ठीक है, और यहाँ पे जब बात किया गया तो अंततः वस्तुतः जो है संभवतः वस्तु संभवतः देखा जाए तो ये पीएसएलवी रॉकेट का अर्धजला हिस्सा था जो कि I R N S S ठीक है, तारा मंडल के लिए एक नेविगेशन उपग्रह ले जाने के लिए इसको लॉन्च किया गया था। यह रॉकेट के उन हिस्सों में से अलग हो सकता एक हो सकता है जो वायुमंडल में लौटते समय देखा जाए जला नहीं था और समुद्र में वो गिर गए थे और फिर वो समुद्र से ही तैरते हुए दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट के जो समुद्र तट है वहाँ पे ये आ गए थे। ये पहली बार नहीं है दोस्तों कि मतलब कोई ऐसा मलबा जो अंतरिक्ष यान से गिरा होगा, ये ऐसे भी पहले पहले भी हो चुका है। तो ऑस्ट्रेलिया में जो अंतरिक्ष कबाड़ा स्पेस जंक में पाया गया था, ठीक है। और नासा के अनुसार देखा जाए तो सॉफ्ट बॉल से भी बड़े आकार के मलबे तेईस हजार से भी अधिक टुकड़े पृथ्वी पर परिक्रमा कर रहे हैं, ठीक है, जो कभी भी कहीं भी समुद्र तट में गिर सकते हैं या कहीं पे भी गिर सकते हैं, ऐसा नासा ने जो है एक इंफॉर्मेशन दी है। ठीक है दोस्तों, तो हमने क्या देखा यहाँ पे, तो ऑस्ट्रेलिया के जो समुद्र तट में भारत के एक रॉकेट का, ठीक है, मलबा मिला है, देखने को मिला है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य में मालाबार नदी महोत्सव का महोत्सव मनाया गया या फिर आयोजन किया गया? तो मालाबार देखिए आपको पता चल जाना चाहिए मालाबार तट किससे लगा हुआ है, केरल से लगा हुआ है। तो करेक्ट आंसर जो है वो बी है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं दोस्तों इस मालाबार नदी महोत्सव के बारे में। तो मालाबार नदी महोत्सव का ये देखिए नौवां संस्करण था, जिसका आयोजन अभी जो किया गया वो केरल के कोझिकोड के तुषारगिरी में हुआ है, ठीक है। और ये तीन दिनों का जो है आयोजन था, तीन दिवसीय आयोजन था। और ये इसका आयोजन जो किया गया है वो Kerala adventure tourism promotion society और Kozhikode district tourism promotion council के द्वारा किया जाता है, ठीक है। यह तुषारगिरी में इरुवंझुप्पा, ठीक है, झीपू पूजा और चाली पूजा नदियों पर आयोजित किया जाता है। तो नदियों पर ही आयोजन होगा, नाम से ही पता चल रहा है कि ये मालाबार नदी महोत्सव था और इस बार इसका नौवां संस्करण जो है वो आयोजित किया गया। इस आयोजन में दोस्तों देखा जाए लगभग दस देशों के पैडलर्स जो है वो हिस्सा लिए और इस देशों में कौन कौन, जैसे कि अमेरिका के, यूके के, इजराइल, कजाकिस्तान के, दक्षिण अफ्रीका के जो थे वो पैडलर्स इसमें भाग लिए, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे मालाबार नदी महोत्सव का ये नौवां संस्करण था जो केरल के कोझिकोड के तुषारगिरी में शुरू हुआ है, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस मंत्रालय ने विवाद से विश्वास दो योजना शुरू किया है? तो ये देखिए भाग दो है, ठीक है, पार्ट टू है योजना का। तो यहाँ पे विवाद से विश्वास योजना जो शुरू की गई गृह मंत्रालय द्वारा या फिर रक्षा मंत्रालय या फिर विदेश मंत्रालय या फिर वित्त मंत्रालय। देखिए सोच के आंसर क्या करिए आप लोग। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी है, वित्त मंत्रालय के द्वारा विवाद से विश्वास योजना का जो है शुरू किया गया है।
इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों बात करें, हाल ही में वित्त मंत्रालय ने सरकार और सरकारी उपक्रम में जो लंबित जो है अनुबंधात्मक विवाद थे उनको प्रभावी ढंग से निपटाने के लिए विवाद से विश्वास दो योजना शुरू की। ध्यान रखिएगा, जो सरकारी और जो सरकारी उपक्रम है, ठीक है, उनमें जो लंबित जो मामले होते हैं, अनुबंधात्मक मामले होते हैं, उन मामलों को जो है दोस्तों निपटाने के लिए प्रभावी ढंग से विवाद से विश्वास योजना शुरू की गई है, ठीक है। योजना की जो घोषणा की गई थी दोस्तों वो केंद्रीय बजट 2023-24 में केंद्रीय मंत्री द्वारा, केंद्रीय वित्त मंत्री जो है निर्मला सीतारमन, उनके द्वारा किया गया था। यह सरकारी एजेंसियों से जुड़े लंबे समय से चले आ रहे अनुबंधात्मक विवादों को हल करने के लिए एक स्वैच्छिक निपटान योजना है, ठीक है। इसके बारे में और चर्चा किया जाए तो ये विशेष रूप से इन विवादों के लिए डिजाइन किया गया है जो जहाँ पे मध्यस्थता पुरस्कार को न्यायालय में चुनौती दी जा रही है, ठीक है। मध्यस्थता पुरस्कार क्या होता है दोस्तों? तो एक तरीके से ये ऐसा पुरस्कार होता है जो मध्यस्थता कार्रवाई को अंतिम रूप देता है। योजना के तहत मानवकृत शर्तें पेश की जाएंगी। विवाद से लंबित होने के स्तर के आधार पर श्रेणी निपटान विकल्प प्रदान किए जाएंगे। योजना का देखिए उद्देश्य क्या है, तो अनुबंधात्मक विवादों को कुशलतापूर्वक हल करने के लिए मंच प्रदान करना है, सरकार के साथ व्यापार करने में सुगम सुगमता को बढ़ावा देने और विदेश देश में जो है, माफ करिएगा, देश में निवेश को प्रोत्साहित करना बेसिकली इस योजना का उद्देश्य है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है विवाद से विश्वास जो योजना शुरू की गई है वो वित्त मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है और ध्यान रखिएगा इस वर्ष के केंद्रीय बजट में भी इस योजना के बारे में घोषणा की गई थी, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है दोस्तों की देवधारी देवधर ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता है? तो देवधर ट्रॉफी 2023 का खिताब जिसने जीता है, आइए इसके बारे में बात करते हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये देखा जाए यहाँ पे तो साउथ जोन ने जो है इस खिताब को जीता है। तो यहाँ पे हम बात करें साउथ जोन ने फाइनल में किसको हरा करके, ईस्ट जोन को कितने रनों से, 45 रनों से हरा करके नौवीं बार देवधर, ठीक है, trophy one day cricket tournament जीता है। ध्यान रखिएगा, अगर आपसे ये भी पूछा जाए कि देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है तो ध्यान रखिएगा ये क्रिकेट से संबंधित है, ठीक है। फाइनल मुकाबले में देखा जाए साउथ जोन के सलामी बल्लेबाज जिनका नाम है, ठीक है, रोहन वनु, ठीक है, वनुमल कनुमल ने कनुमल ने शतक लगाया। फाइनल मुकाबले में देखा जाए तो साउथ जोन के जो कप्तान है, जिनका नाम, कप्तान कौन थे दोस्तों साउथ जोन के, तो ये मयंक अग्रवाल थे तथा इस जोन के कप्तान कौन है, सौरभ तिवारी थे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, अगर हम बात करें देवधर ट्रॉफी के बारे में तो नौवीं बार जीता है किसने, साउथ जोन ने, किसको हरा करके दोस्तों, ईस्ट जोन को हरा करके।
आइए देव, देवधर ट्रॉफी के भी बारे में बात कर लेते हैं। तो ये देखा जाए भारत का एक लिस्ट एक क्रिकेट घरेलू टूर्नामेंट है और इसका जो नाम पड़ा है इस क्रिकेट का वो डेबी देवधर के बारे में, डेबी यानी कि जिनको हम भारतीय क्रिकेट के ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जानते हैं, उन्हीं के नाम से ये इस क्रिकेट का नाम पड़ा है। और इसका जो पहला संस्करण हुआ था वो 1973 से 74 के बीच में हुआ था, ठीक है। अब आज के आखिरी प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि नया सवेरा योजना किस मंत्रालय से संबंधित है? तो नया सवेरा योजना देखा जाए तो ये अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय से संबंधित है। आइए इसके बारे में पढ़ते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे हम बात करते हैं नया सवेरा जो है योजना के बारे में। तो नया सवेरा योजना जो कि अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय से संबंधित है। हाल ही में देखा जाए तो इसके बारे में जो केंद्र सरकार है उन्होंने एक जो है अभी बताया कि नया सवेरा योजना के तहत अब तक जो है एक लाख बीस हज़ार अल्पसंख्यक छात्रों को फायदा हुआ है। कितने छात्रों को? एक लाख बीस हज़ार जो है अल्पसंख्यक छात्रों को फायदा हुआ है। योजना का बेसिकली उद्देश्य क्या है? अल्पसंख्यक समुदाय। ध्यान रखिएगा, आपसे पूछा भी गया है कि अल्पसंख्यक समुदाय में कितने लोग आते हैं। तो देखिए सिख आते हैं, जैन आते हैं, मुस्लिम आते हैं, ईसाई आते हैं, बौद्ध आते हैं, पारसी आते हैं, ठीक है। ये अल्पसंख्यक समुदाय है और बेसिकली जो नया सवेरा योजना है वो इन्हीं समुदायों के जो छात्र हैं, उन जो लोग हैं, जो युवा हैं, उनको सशक्त बनाने के लिए, साथ ही साथ जो प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं, जैसे जो सरकारी नौकरियों के लिए हम परीक्षाएं देते हैं, उन परीक्षाओं के लिए उनको तैयार करना है ताकि वो सरकारी और निजी नौकरियों में अपनी भागीदारी को सुधार सके, ठीक है। इस योजना के तहत क्या किया जाएगा? तो योजना का उद्देश्य देखिए अल्पसंख्यक समुदायों के छात्रों को वही सेम चीज़ बताई गई है। और इसमें इसके तहत क्या किया जाएगा? तो जो चयनित कोचिंग संस्था है उसमें जो है इन अधिसूचित अल्पसंख्यक छात्रों को क्या किया जाएगा? मुफ्त कोचिंग के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, नया सवेरा योजना जो है अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय के द्वारा जो अल्पसंख्यक समुदाय के छात्र हैं उनको सशक्त बनाने के लिए मुफ्त में कोचिंग उपलब्ध कराई जाएगी, जो ठीक है, जिससे कि उनको क्या होगा, एक तरीके से रोजगार रोजगार उन्मुख बनाया जाएगा, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज का हमारा टेन एमसीक्यू। अब बात करते हैं दोस्तों आज के फैक्ट्स ऑफ द डे की। हमारा सबसे पहला फैक्ट्स है कि क्वालकॉम इंडिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। किसे किया गया है? तो सभी सोइन को किया गया है। हाल ही में जारी एफ I D E ranking में भारत के सर्वोच्च शतरंज खिलाड़ी बने हैं, कौन बने हैं? डी गुकेश बने हैं। अगला है, राज्य सरकार बैडमिंटन के लिए राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करेगी, कहाँ करेगी? तो ये असम में करेगी। नेक्स्ट है, राज्य सरकार सभी नगर निगमों में पशु जन्म नियंत्रण केंद्र स्थापित करेगी। तो कौन से राज्य सरकार? ध्यान रखिएगा दोस्तों, उत्तर प्रदेश। ये जो है जो फोर्थ फैक्ट है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, यूपी स्पेशल है। तो यूपी सरकार यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार जो है ये जितने भी सभी नगर निगम है वहाँ पे पशु पशु जो है जनन नियंत्रण स्थापित करेगी केंद्र। वही बात किया जाए माइक्रोसॉफ्ट इंडिया और दक्षिण एशिया के नए कॉरपोरेट वाइस प्रेसिडेंट के रूप में नियुक्त किया गया है। दोस्तों किसे किया गया है? तो पुनीत चंदोक को किया गया है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा करंट अफेयर। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा और जो कुछ भी क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा, बहुत ज़्यादा नहीं पूछा, आज तो मैंने एक ही क्वेश्चन पूछा है ब्रह्मपुत्र नदी से संबंधित, तो उम्मीद करती हूँ आप उसका आंसर करेंगे। बाकी जिन्हें करंट अफेयर आज का अच्छा लगा है उसे लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। और बात करते हैं डेली करंट अफेयर की जो पीडीएफ है दोस्तों वो टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जाइए डाउनलोड करिए और ना सिर्फ डाउनलोड करिए बल्कि अपनी शॉर्ट नोट्स बनाइए और इसी तरीके से डेली जो है क्लास करंट अफेयर की फॉलो करिए। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं हम अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए ma'am have a good day, stay safe and stay happy.